एक टाइम था जब Daewoo Motors इंडिया में क्वाइट फेमस था और एक्टिव भी था। वो अपने कस्टमर्स को डिसेंट परफॉर्मेंस दे रहा था, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि कंपनी कुछ सालों में ही इंडिया से गायब हो गई। सो हेलो फ्रेंड्स, आपका इस चैनल Tech Onwards में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इसी Daewoo कंपनी के बारे में बात करेंगे। 1995 में इस कंपनी ने पहली कार के साथ एंट्री की थी, लेकिन lack of proper marketing, poor performance के कारण वो ज़्यादा चल नहीं सकी। इस कंपनी ने इंडियन मार्केट को अच्छे से रीड ही नहीं किया। Daewoo South Korean manufacturing company थी जो वैल्यू फॉर मनी कार्स के लिए जानी जाती थी। इसने Toyota से पार्टनरशिप के साथ 1983 में इंडिया में कदम रखा। इसने गाज़ियाबाद में लाइट कमर्शियल व्हीकल का प्लांट लगाया था। हालांकि कंपनी को सैलियो और Matiz जैसी पैसेंजर कार के साथ थोड़ी बहुत प्रसिद्धि मिली। कंपटीशन में अधिक मॉडर्न प्रोडक्ट्स के साथ मार्केट में एंटर करने के साथ Daewoo ने स्ट्रगल करना शुरू कर दिया और ह्यूज डेप्ट्स को बढ़ाना शुरू कर दिया। 2003 में कंपनी ने अपने ऑपरेशंस को बंद कर दिया क्योंकि इसके लेंडर्स ने अपने पैसे वापस पाने के लिए एसेट्स को बेचने का फैसला किया। आइए देखते हैं Daewoo ने इंडिया में कौन-कौन सी कार्स लॉन्च की। सबसे पहली कार थी Daewoo Cielo, जो 1995 में कंपनी द्वारा लॉन्च की गई। इसकी स्टार्टिंग प्राइस 5.46 लाख थी। इसको कंपनी ने मारुति एस्टीम की कंपटीशन में उतारा था, लेकिन कस्टमर्स का रिस्पांस कंपनी की एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक नहीं रहा। रिलीज़ के कुछ महीने बाद ही सत्तर हज़ार से ज़्यादा कस्टमर ने इस कार की बुकिंग कैंसिल कर दी और केवल 50% ही सेल हुई। इसके साथ यह मेजर फेलियर साबित हुआ और 1999 में इसकी सेल बंद हो गई। इसके बाद 1999 में ही Daewoo ने nexia लॉन्च की, जो कि बेसिकली सीलियो कार का एक पावरफुल वर्जन था। इसकी प्राइस 6.22 लाख से शुरू होती थी। यह एक यूनिक डिज़ाइन था, फिर भी यह मार्केट में स्टैंड नहीं कर पाई और इसका रिस्पांस ठंडा रहा। 2002 में यह कार भी डिसकंटिन्यू हो गई। तीसरी गाड़ी थी Daewoo Matiz। यह छोटी गाड़ी 1998 में लॉन्च की गई। कंपनी द्वारा पुअर सर्विस, मारुति 800 और हुंडई सेंट्रो के कंपटीशन में यह कार ठंडी रही। इस कार को भी कंपनी ने 2000 में डिसकंटिन्यू कर दिया। इसके बाद कंपनी ने कोई भी कार लॉन्च नहीं की क्योंकि 2002 में General Motor ने Daewoo को खरीद लिया और Matiz को शेवरलेट स्पार्क के फॉर्म में लॉन्च किया। प्रमोशंस में कमी होना, हाई प्राइस और हाई लॉसेस के कारण ही कंपनी डाउनफॉल में गई। तो फ्रेंड्स, ये थी Daewoo के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Good bye friends.